नमस्कार, स्वागत है आपका Prime Tv पर श्वेता के साथ में आप देख रहे हैं प्रोग्राम Health Mantra, जिसमें हर बार हम एक नया टॉपिक लेकर हाजिर होते हैं। ऐसे ही आज हमारा टॉपिक है zika-virus. जी हाँ, हम आपको बताना चाहेंगे जैसे कोविड 19 के बाद आज zika-virus ने बहुत तहलका मचा रहा है और उसी के लिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं drvishnukumar से, जो कि फिजिशियन है बलरामपुर हॉस्पिटल से। तो आइए जानते हैं zika-virus के बारे में drvishnukumar से। तो सर, आपका हमारे Health Mantra शो में बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
सर, हम लोग हमेशा एक Health Mantra में एक ऐसा टॉपिक लेते हैं जिस पे लोगों को जानकारी नहीं होती है, जानकारी होती है लेकिन अधूरी जानकारी होती है, जिसकी वजह से हम विशेषज्ञों से बात करते हैं। ऐसे ही आज हम zika-virus पे बात करने वाले हैं। जैसा कोविड के बाद से अब zika-virus ने तहलका मचा रखा है, तो अब हम जानना चाहेंगे zika-virus के बारे में। तो सबसे पहले आप हमें zika-virus के बारे में बताइए कि zika-virus होता क्या है।
zika-virus एक virus है जो कि मच्छरों के द्वारा फैलता है और ये सबसे पहले इसकी जानकारी 1947 में युगांडा में रीसस मंकीज़ में ये virus मिला था। उसके बाद फिर 1948 में इस virus को जो है एना एडीज़ मॉस्क्यूटो, वो मच्छर जिसके द्वारा डेंगू, चिकनगुनिया आदि बीमारियाँ फैलती हैं, यही virus zika-virus के फैलने में भी सहयोग करता है।
जी अच्छा डॉक्टर, अगर हम इनके लक्षणों पे बात करते हैं, क्या लक्षण होते हैं zika-virus के?
zikavirus में जो पेशेंट को बुखार का आना, शरीर में दाने निकलना, सर सर दर्द, बदन दर्द, आंखों के पीछे दर्द होना जैसे कि लक्षण हमारे डेंगू और चिकनगुनिया बुखार में रहते हैं, वही लक्षण zika-virus में भी मिलते हैं।
आप जिस तरीके से लक्षणों पे बात कर रहे हैं कि जिस तरीके से डेंगू और उसमें चिकनगुनिया में लक्षण मिलते हैं, अगर हम डिफ्रेंशिएट करना चाहें तो किस तरीके से डिफ्रेंशिएट करेंगे कि ये zika-virus का लक्षण है या डेंगू का है या चिकनगुनिया का है?
सामान्य तौर से क्लिनिकली ये डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा कठिन होगा कि zikavirus और डेंगू को। हम ऐसे मरीजों में पहले डेंगू की जांच कराते हैं और अगर डेंगू की जांच निगेटिव आ रही है और सिम्टम्स इस तरह के हैं कि बुखार आ रहा है, शरीर में दाने पड़े हैं, कंजक्टिवाइटिस हो गई, आंखें लाल हो गई हैं या इस तरह के आते, तो फिर हम इसकी zika-virus के लिए जांच कराते, तभी इसकी पुष्टि हो पाती है। क्लिनिकली थोड़ा सा ये मुश्किल होता है कि हम क्लिनिकल ग्राउंड पे, क्योंकि ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं किसी अन्य बुखार में भी मिलते हैं, इसलिए इसको जो है केवल क्लिनिकल ग्राउंड पे हम इसको भेद कर पाना थोड़ा कठिन रहता है।
जी, आप अभी कुछ जांचों की बात कर रहे हैं, तो अगर हम जांच पे विशेष बात करें तो किस तरीके की जांचें इसमें मुख्यतः रूप से की जाती हैं?
जांचों में सीरोलॉजिकल टेस्ट होते हैं, जिसमें हम zika-virus के लिए जो हमारी बॉडीज़ में एंटीबॉडीज़ बनती हैं, जिसको हम आईजीएम एंटीबॉडीज़ करते हैं, तो एलाइजा टेस्टिंग से इसका पता हो जाता है। और ये हमारी बॉडी में कम से कम एक हफ्ते का टाइम लेती है। एक हफ्ते से आ, तीन महीने के अंदर ये आईजीएम एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी में मौजूद रहती हैं और जिसको हम एलाइजा टेस्टिंग के द्वारा इसका पता कर सकते हैं। लेकिन एलाइजा टेस्टिंग बहुत ही स्पेसिफिक नहीं है, क्योंकि ये दूसरे जो बुखार हैं उसमें भी अगर वो इन्फेक्शन हुआ तो पॉजिटिव आ जाती हैं। तो इसके लिए स्पेसिफिक टेस्ट जो होते हैं वो हम रियल टाइम पीसीआर, आरटीपीसीआर या आरटीपीसीआर, जिसमें ब्लड में या यूरिन में इसकी जांच कराई जाती है, जिसके इसकी जो है पुष्टि हो पाती है।
अच्छा डॉक्टर, आप अभी zika-virus होने का कारण आपने मच्छरों को बताया, क्या कोई और कारणों की वजह से भी zika-virus जैसी बीमारी हो जाती है?
zikavirus मच्छरों से तो फैलता है, इसके साथ साथ अगर कोई भी संक्रमित व्यक्ति है, संक्रमित महिला या पुरुष है, तो उसके पार्टनर को भी सेक्सुअल कांटेक्ट से भी जो है उसको जो है संक्रमित हो सकता है उसके पार्टनर को।
अच्छा, आपने अभी zika-virus फैलने का एक सेक्सुअल आपने रीज़न बताया। अगर हम उस पार्टनर के सिर्फ पास में है, जैसे कोविड जैसी अगर हम बीमारी पे अगर कंपेयर करें, जैसे कोविड जैसी बीमारी अगर हम किसी पर्सन को टच कर लेते हैं तो कोविड फैल जाता है, तो क्या उस तरीके से भी zika-virus फैलता है?
नहीं नहीं, zikavirus मच्छरों के द्वारा फैलता है या सेक्सुअल कांटेक्ट से फैलता है या कोई ब्लड सैंपल अगर किसी इन्फेक्टेड व्यक्ति का दे दिया जाए, किसी को ट्रांसफ्यूज कर जाए, तो केवल शरीर के टच होने से या पास बैठने से zika-virus नहीं फैलता है।
जैसा एड्स में देखा जाता है।
नहीं, एड्स में भी इस तरह की चीज़ें मतलब कांटेक्ट से ऐसे नहीं होता। ये भी जो है एड्स की भी जो होता है रूट, उसमें या तो सेक्सुअल कांटेक्ट हो या ब्लड वो हो, केवल बॉडी के टच करने से इसका संक्रमण नहीं होता।
हाँ, मतलब वही कि आप जैसे जो आपने जो कारण बताया है फैलने का, तो वही सेम सिम्टम अधिकतर कारण फैलने का उसमें एड्स में भी देखा जाता है। जी अच्छा डॉक्टर, ये बताइए क्या zika-virus के भी प्रकार होते हैं, कितने टाइप का होता है zika-virus?
zikavirus की दो वैरायटीज़ हैं, दो वंशावली हैं, एक अफ्रीकन और एशियन वंशावली। आ, ये दो टाइप के होते हैं zika-virus.
और इन पे स्टेजेस, जैसे बहुत बीमारियों की स्टेजेस होती हैं कि first stage, second stage, third stage, क्या इसमें भी स्टेजेस से कंपेयर किया जाता है?
नहीं, इस तरह की इस तरह की स्टेजिंग तो नहीं होती है, लेकिन अलग-अलग अंगों को जो है zika-virus अफेक्ट कर सकता है। जैसे न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम, कुछ जो वैरायटीज होती हैं गंभीर तौर में, जो न्यूरो जो हमारा न्यूरो सिस्टम होता है उसको इन्वॉल्व करता है, जिसमें एक सिंड्रोम होता है जिसको हम गुलियां बारी सिंड्रोम बोलते हैं, या फिर जो गर्भवती महिलाएं हैं अगर उनमें zika-virus हो जाए तो वो उसके जो होने वाली संतान पे भी उसका संक्रमण का असर हो सकता है।
जी अच्छा डॉक्टर, अगर हम इसके हार्मफुल होने की बात करते हैं तो कितना हार्मफुल होता है ये zika-virus?
सामान्य तौर से zika-virus हार्मफुल नहीं होता है, सिंपल बुखार की तरह इसके लक्षण होते हैं और ये हफ्ते हफ्ते दस दिन के अंदर अपने आप बिना किसी इलाज के, अगर कुछ इलाज की ज़रूरत होती है तो बुखार के लिए हम पैरासिटामॉल गोली का प्रयोग कर सकते हैं, बाकी इसके लिए कोई स्पेसिफिक इलाज की ज़रूरत नहीं होती और अपने आप ये ठीक हो जाता है, रिकवर हो जाता है।
अच्छा डॉक्टर, कई बार ऐसा होता है कि लोग जज नहीं कर पाते हैं कि हम किस टाइम पे डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि ऐसे जो सिम्टम्स बताए गए हैं लोग घर पे ही अपना इलाज शुरू कर देते हैं तो वो जज नहीं कर पाते हैं, तो इसका कोई डेडलाइन होता है कि उस टाइम पीरियड में डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए?
सामान्य तौर से तो अगर किसी व्यक्ति को बुखार आ रहा है और शरीर में दाने हैं और सर दर्द हो रहा है, कंजक्टिवाइटिस हो गई या इस तरह की जो जो अन्य तरह की बीमारियों में भी होते हैं, तो अगर ऐसे लक्षण हैं तो डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
जी, और अगर डॉक्टर को टाइम रहते अगर हम ना दिखाएं तो क्या कुछ और बीमारियां भी इससे क्रिएट हो सकती हैं?
zika-virus में जो दो इसकी बहुत ही रेयर वैरायटीज होती हैं, जिसमें जो है ये हमारे न्यूरोलॉजिकल सिस्टम को अफेक्ट करता है, जिसमें एक तरह का लकवा हो जाता है, शरीर और हाथ पैरों की ताकत चली जाती है, जो कि एक गंभीर वैरायटी है। अगर ऐसा कुछ होता है तो इसके लिए हमें तुरंत न्यूरोफिजिशियन को दिखाना चाहिए। या फिर महिलाओं में, गर्भवती महिलाओं में zika-virus का अगर संक्रमण होता है तो ये जो है zika-virus का संक्रमण उसमें पल रहे बच्चे को प्रभावित कर सकता है। तो इसके लिए समय समय पर हमें चिकित्सक को दिखाना चाहिए, उसकी जो है टाइम टाइम जो है उसका अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए कि कोई कंजेनाइटल मेलफॉर्मेशन तो नहीं हो रहा है, जिससे कि हम उसको समय से उसका उपचार कर सकें।
अच्छा डॉक्टर, आपने अभी बोला कि जैसे जो अगर zika-virus से ग्रसित है अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी तो उसके होने वाले बच्चे पे असर पड़ता है, तो किस तरीके का असर देखने के लिए मिलता है उस बच्चे पर?
ये पाया गया है कि zika-virus से जो संक्रमित महिलाएं हैं उनके बच्चों में उनका बच सर सिर जो है छोटा हो जाता है। जो सामान्य जो वैसे जो सिर का साइज होता है उससे छोटे सिर के बच्चे पैदा होते हैं। उनका ब्रेन का, दिमाग का विकास भी जो है कम हो जाता है, या उनके जॉइंट्स में स्टिफनेस हो जाती है, उनके मांसपेशियां में अकड़न हो जाती है, या इनके बच दिमाग को अगर देख वो बायोप्सीज देखा जाए बाद में तो इनमें जो है कैल्शियम का डिपॉजिशन हो जाता है। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं, जो जिन संक्रमित महिलाएं जो zika-virus से होती हैं उनमें ये चीज़ें पाई जाती हैं, जिसको हम माइक्रोसेफेली बोलते हैं।
जी अच्छा डॉक्टर, ये है कि किस एज ग्रुप में ये ज़्यादा प्रभावित करता है, किस एज ग्रुप को ज़्यादा इफेक्ट करता है ये zika-virus?
zikavirus किसी भी एज ग्रुप को प्रभावित कर सकता है, लेकिन ये पाया गया है कि इसका जो संक्रमण 20 से 50 वर्ष की उम्र के लोगों में ज़्यादा पाया जाता है और महिलाएं इसके इन्फेक्शन के लिए ज़्यादा प्रोन हैं। जो ब्राज़ील में 2015 में जो आउटब्रेक हुआ था उसमें ये पाया गया कि महिलाएं इस zika-virus के इन्फेक्शन से ज़्यादा संक्रमित हुई थी।
अच्छा डॉक्टर, अगर हम इसको किस तरीके से, अगर हम डेंगू से जैसे कंपेयर करते हैं तो किस तरीके से अलग है ये डेंगू से?
डेंगू में उसकी वैरायटीज़ होती हैं। डेंगू भी क्लिनिकल अगर लक्षण देखे जाएँ तो डेंगू में भी बुखार का आना, रैशेज़ होना और सर दर्द का होना, जॉइंट्स पेन होना, ये सारी चीज़ें होती हैं, यही तरह के लक्षण इसमें होते हैं। लेकिन ये डेंगू की कुछ वैरायटीज़ जो होती हैं, जिससे डेंगू शॉक सिंड्रोम या डेंगू हेमरेजिक फीवर, तो इस तरह का इसमें नहीं होता है। इसके जो अगर रेयर केसेस में zika-virus में जो सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उसमें एक तो न्यूरोलॉजिकल इन्वॉल्वमेंट, जिसमें एक सिंड्रोम होता है जीबी सिंड्रोम, या फिर गर्भवती महिलाओं में जो माइक्रोसेफेली हो जाती है उनके होने वाले बच्चों में ये चीज़ें होती हैं।
अच्छा डॉक्टर, एक बहुत अजीब सी बात एक देखने के लिए मिलती है, जब हम डेंगू की बात करते हैं, zika-virus की बात करते हैं, जो मच्छरों के काटने से फैलता है, उसमें एक आ, एक अजीब सी बात ये देखने के लिए मिलती है कि डॉक्टर से जब बात करते हैं तो डॉक्टर बोलते हैं कि डेंगू का मच्छर दिन में काटता है, zika-virus का रात और दिन दोनों में काटता है। तो हम ये कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, किस तरीके से जज किया जाता है कि डेंगू का मच्छर दिन में काट रहा है और zika-virus का दिन और रात दोनों में काट रहा है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। डेंगू का जो मच्छर होता है वही zika-virus को भी फैलाता है, जो एडीज़ मॉस्किटो होता है। इस ये अधिकांशता प्रेफरेबली जो है ये दिन में काटता है, लेकिन ऐसा नहीं कि रात में नहीं काट सकता है, रात में भी काट सकता है, लेकिन प्रेफरेंसली जो है ये मच्छर दिन में काटता है और साफ पानी में पनपता है, साफ पानी में पनपता है और दिन में इसका जो है,
जी। और डॉक्टर ये है कि zika-virus से ग्रसित व्यक्ति को और उनके परिवार वालों को किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए?
जैसा कि हम जानते हैं कि ये एक virus के द्वारा बीमारी होती है तो इसका कोई स्पेसिफिक इलाज नहीं है, बस सिम्टोमेटिक इलाज होता है। तो ऐसे हमें बचाव वाली जो चीज़ें हैं उन पे विशेष ध्यान देना चाहिए। तो अगर किसी को zika-virus का संक्रमण हो गया है तो दूसरों को न फैले तो उसे जो है मच्छरदानी का प्रयोग करना चाहिए, पूरी बाँह के वस्त्र पहनने चाहिए और अपने को जहाँ हो सके तो पूरा ऐसी जगह रहना चाहिए जिससे उसको मॉस्किटो बाइट नहीं हो, क्योंकि जो मच्छर अगर कोई भी सामान्य जो मच्छर हैं उसको जो काटेंगे तो उसका संक्रमण वो मच्छर के अंदर जाएगा और फिर दूसरे व्यक्ति को जब काटेगा तो उसका संक्रमण दूसरे अन्य व्यक्ति को फैल सकता है।
जी, बाकी डॉक्टर ये है कि जो zika-virus से ग्रसित हैं, क्या उनके खान-पान में भी विशेष सावधानी बरतनी पड़ती है?
खान पान में सबसे ज़्यादा अगर कोई भी फीवर का परेशानी होती है तो सबसे ज़्यादा है कि हमें लिक्विड्स ज़्यादा लेने चाहिए, तरल पदार्थ लेने चाहिए, पूरा आराम करना चाहिए। और अगर बुखार की बुखार रहता है या बदन दर्द हो रहा तो सबसे सुरक्षित दवा जो है पैरासीटामॉल का सेवन करना चाहिए।
एस्प्रिन जैसी दवाएं जो कि जिनसे ब्लीडिंग प्रॉब्लम हो सकती है, इस तरह की दवाएं नहीं लेनी चाहिए, नहीं प्रयोग करनी चाहिए।
अच्छा, आपने जैसे अभी बोला कि अभी जिन दवाइयों के बारे में आपने डिफाइन किया है कि एस्प्रिन जैसी दवाइयाँ नहीं लेनी चाहिए इस दौरान क्योंकि इससे ब्लीडिंग की समस्या हो जाती है, तो उस दौरान जैसे zika-virus का पेशेंट किसी हाई ब्लड प्रेशर या हार्ट की बीमारी या किडनी की बीमारी से ग्रसित है तो उसको तो कोई ना कोई दवा लेनी ही ज़रूरी है क्योंकि उसके बगैर उसका काम नहीं चलता, तो क्या वो दवाइयाँ भी बंद करनी पड़ सकती हैं?
नहीं, अगर कोई दवाएं ब्लड प्रेशर या डायबिटीज़ की दवाएं ले रही हैं तो उनको चालू रखना चाहिए, उनको नहीं बंद करना चाहिए।
अच्छा, वो चालू रख सकते हैं, उनसे किसी चीज़ का दिक्कत नहीं होता है। बाकी अगर हम इसके इलाज पे बात करते हैं तो क्या है इसका इलाज?
zika-virus का इलाज जो सामान्य तौर से अधिकांशतः जो मरीज होते हैं जिसमें सामान्य तौर से ये बुखार, रैशेस, सर दर्द, बदन दर्द, जॉइंट पेन, तो इनका सिंपल इलाज है कि इसके लिए हमें पैरासिटामॉल गोली का प्रयोग करना चाहिए और हमें तरल पदार्थ ज़्यादा लेने चाहिए और पूरी तरह से आराम करना चाहिए। और zika-virus सामान्य तौर से एक हफ्ते के अंदर इसके जो ग्रसित मरीज है वो ठीक हो जाता है। कुछ जो रेयर वैरायटी जिसमें कि जैसे गर्भवती महिलाओं में और जो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम जिनमें होती हैं, जैसे जिसमें जीबी सिंड्रोम वगैरह, तो ये कुछ ऐसे होते हैं जिसके लिए विशेषज्ञ को तुरंत दिखाना चाहिए।
अच्छा डॉक्टर, ये जैसा आपने जो भी पैरासीटामोल और ये एक ऐसी एक आम दवा है जो लोग जैसे ही बुखार होता है या कोई इस जो सिम्टम्स आपने बताए हैं वो नज़र आते ही के साथ ही तो वो खुद से ये दवाइयाँ लेने लगते हैं, तो क्या ये सही है कि हम डॉक्टर की सलाह मशवरा के बगैर वो दवाइयाँ ले लें या डॉक्टर की सलाह पर ही ये दवाइयाँ लें?
वैसे तो कोई भी दवा जो है डॉक्टर की सलाह से लें, लेकिन पैरासिटामॉल इतनी सेफ दवा है कि यूजुअली इससे कोई नुकसान नहीं होता अगर वो प्रॉपर डोज में ली जाए। लेकिन मैं फिर भी सलाह यही दूंगा कि आप कोई भी अगर दवा ले रहे हैं तो अपने चिकित्सक से एक बार संपर्क ज़रूर कर लें।
डॉक्टर, zika-virus से बचने के लिए क्या कोई विशेष टीका भी आता है? क्योंकि आजकल अधिकतर बीमारियों के टीके आ चुके हैं कि अगर हम वो टीका लगवा लेते हैं प्रायर तो हमें उन बीमारियों से ग्रसित होने में बचाव मिलता है, उन बीमारियों से ग्रसित होने से हम बच जाते हैं। तो क्या zika-virus का भी कोई टीका है?
नहीं, अभी तो zika-virus का कोई टीका नहीं बना है। हाँ, रिसर्चेज ज़रूर चल रही हैं, उसके कार्य चल रहा है, लेकिन अभी मौजूदा समय में कोई zika-virus के लिए टीका नहीं बना है।
और डॉक्टर, zika-virus से ठीक होने में कितना वक्त लग जाता है?
सामान्य तौर से ये सात से दस दिन के अंदर इस मरीज पूरी तरह से स्वस्थ हो जाता है।
और zika-virus से क्या जान जाने का खतरा भी बना रहता है?
हाँ, कुछ वैरायटीज़ जो जैसे मैंने बताया कि जो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम जीबी सिंड्रोम जिसमें लकवा हो जाता है, या फिर जो गर्भवती माताओं में उसमें जो है एबॉर्शन, मिसकैरेज या फिर प्री टर्म या स्टिल बर्थ, जो या जो बच्चा पैदा हो रहा उसमें जो जन्मजात जो खराबी है, जिसमें सिर का छोटा होना या दिमाग का कमज़ोर हो जाना, जॉइंट्स की स्टिफनेस, मसल की स्टिफनेस, इस तरह की परेशानियां हो सकती।
मतलब डॉक्टर, ये भी कहा जाता है कि zika-virus से जो ठीक हो चुके हैं पेशेंट, उनको दोबारा से zika-virus जैसी बीमारी नहीं होती है।
हाँ, अधिकांशतः ये पाया गया है अभी ये चीज़ें कि जो है अगर एक बार इन्फेक्शन हो जाता है तो इसमें लंबे समय तक इम्यूनिटी बॉडी में आ जाती है और दोबारा इन्फेक्शन होने के चांसेस नहीं रहते।
आखिर में हम चाहेंगे कि आप हमारे Prime TV के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
zika-virus के बारे में मैं यही कहूँगा कि इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अधिकांशतः केसेस में इसमें माइल्ड सिम्टम्स होते हैं जो कि रेस्ट, तरल पदार्थ और सिंपल पैरासिटामोल टैबलेट लेने से ठीक हो जाते हैं। और चूँकि इसका कोई अभी तक इलाज नहीं बना है तो प्रिवेंशन के लिए हमें मच्छरों से अपने को बचाएं। उसके लिए हम अपने घर के चारों तरफ पानी नहीं भरने दें, कोई खुला बर्तन है उसमें पानी नहीं रहने, गमले हैं जैसे टंकी है उसको ढक कर रखें, पूरी पूरे आस्तीन के कपड़े पहनें और मच्छरदानी का प्रयोग करें, घरों में खिड़कियां बंद रखें, जाली लगवाएं, जिससे कि हम मच्छर से बच सकें। और मच्छर से अगर बच जाएंगे तो जितनी भी वेक्टर बॉर्न डिजीज़ हैं, जीका, डेंगू, चिकनगुनिया, इन सब से हम अपने को बचा सकते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे Prime TV के शो Health Mantra में अपना समय देने के लिए।